टीएच डीसी अमिलिया कोल माइन की विस्थापन नीती के विरोथ में विस्थापितों का धरना जारी है। विस्थापितों ने कहा कि जब तक कोल माइन कमपनी अपनी विस्थापन नीती में बदलाव करके विस्थापितों की समस्या के निराकरण नहीं करती है। तब तक ये प्रदर्शन जारी रहेगा विस्थापितों के समर्थन में पहुंचे पूर्व मंत्री वंशमणी वर्मा और सरपंच देविंद पाठक ने कहा कि अगर टी एच डी सी कंपणी द्वारा विस्थापन नीती में बदलाव लाकर विस्थापितों के χित में कारें नहीं किया गया तो कॉंग्रेश के बेंर तले अग्र अंधुरन किया जाएगा जब तक विस्थापितों की समस्याओं का अंधिरा गर्मन नहीं होगा अब इसके विरोध में बड़ा अंदोलम किया जाएगा इसका आँ समत्रा करते हैं आप भी जान रहेंगे पूरे मद्द प्रदेश में बेरोध गारों के साथ बेस्थापितों के साथ पीडितों के साथ ये सरकार घोरन्याय कर रही है और जब तक मूल जड़ को हम लोग नहीं खतम करेंगे तब तक इनकी पूरी हक नहीं मिलेगी और हम लोग इवादा करते हैं कि आई साथ पूरे जड़ को खतम करेंगे तब जाकर के इनकी पूरे हकों की दिलवाएंगे ये आज में घोसना करता हुआ मध्यप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्धिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बेहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है योजना से जुड़ी अधिक चानकारी हेलप लाइन नंबर 0755 2700800 एवं वेबसाइड cmlaadlibehna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक बिश्लेश हम करते हैं सत्यका अनुवेशा दखल नियूस आपके हक में आप देख रहे हैं दखल नियूस